हेलो, PMRF नॉमिनेशंस के नोटिफिकेशन आ गया है। uh, जितने भी PMRF ग्रांटिंग इंस्टीट्यूट्स हैं उनको थर्टी फर्स्ट जुलाई तक अपने स्टूडेंट से नॉमिनेशन लेने हैं और चार अगस्त तक नॉमिनेशन अपने एंड पे फाइनल करके नेशनल कमेटी को भेजना है। तो क्योंकि PMRF बहुत प्रेस्टिजियस स्कॉलरशिप है, आपको seventy, seventy five, eighty thousand तक स्टाइपेंड मिलता है, साथ में दो लाख रुपए की कंटिजेंसी भी मिलती है एनुअल, जो आप कैरी फॉरवर्ड भी कर सकते हो। तो उसके लिए कैसे एप्लीकेशन फाइल की जाए, आप क्या बेहतर तरीका है कि आपकी सिलेक्शन होने के चांसेस मैक्सिमाइज हो सकें, मैं आपको वो बताऊंगा। मैं खुद आईआईटी कानपुर में एक PMRF फेलो हूँ। मैं इस समय डॉक्टर अनूप सिंह के अंडर पावर मार्केट्स और ई मोबिलिटी पे वर्क कर रहा हूँ। तो टॉपिक पे आते हैं मेन कि आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं PMRF application के लिए। मेनली तीन डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड रहते हैं। पहला document detail academic CV. CV कई तरह के होते हैं, एकेडमिक, प्रोफेशनल या फिर आर्टिस्ट लोगों का अलग तरह के सीवी हो सकता है, बट आपको एकेडमिक सीवी बनाना है। सीवी बताएगा कि who you are, आप हो कौन। जो सिलेक्शन कमेटी के लोग हैं वो आपके बारे में आपके सीवी के थ्रू जानेंगे। दूसरा डॉक्यूमेंट है रिसर्च प्रपोजल। रिसर्च प्रपोजल का मीन्स आप क्या करोगे, वो चीज़ आपको आपकी तरफ से वो रिप्रेजेंट करेगा कि आप अगर सिलेक्ट होते हो तो आप क्या करोगे PMRF बनने के बाद, वो आपका रिसर्च प्रपोजल बताएगा। थर्ड थिंग होती है स्टेटमेंट ऑफ पर्पस, उसको एसओपी भी कहते हैं शॉर्ट फॉर्म में। एसओपी बताएगी कि why they should select you, आप ही को क्यों सेलेक्ट किया जाए, अगर दस लोग हैं तो आपको ही क्यों लिया जाए। उसके बाद चौथा डॉक्यूमेंट आता है जो आपके हाथ में नहीं है, वो होता है लेटर ऑफ रिकमेंडेशन। ये बहुत क्रिटिकल होता है क्योंकि मान लो कि मान लो कि आपका सुपरवाइजर कोई एक्स वाई जेड बंदा है, he is a new faculty at some I I Ts और सम अदर कॉलेज जहाँ पे आप पढ़ रहे हो, और वही बंदा एक और है जिसका रिकमेंडेशन किसी आईआईटी के डायरेक्टर की तरफ से गया है या फिर किसी ऐसे बंदे की तरफ से गया है जो बहुत बड़ा प्रोफेसर है, पद्मश्री मिल रखा है उन्हें, तो आपके सिलेक्शन के चांस कम है, उस बंदे के ज़्यादा है जिसके पास बड़ा लेटर ऑफ रिकमेंडेशन गया है। तो तीन डॉक्यूमेंट्स जो आपके हाथ में है, detailed academic CV, statement of purpose और रिसर्च प्रपोजल। और अब मैं बताऊंगा आपको कि इन चीज़ों में क्या-क्या कवर किया जा सकता है, क्या-क्या कवर किया जाना चाहिए। तो डिटेल एकेडमिक सीवी में आप पहली बात एम मत लिखो कि आप क्या करना चाहते हो, क्या करोगे। आप पहली चीज़ लिखो आप डिटेल एकेडमिक सीवी में आपके एजुकेशनल रिकॉर्ड्स, आपने कहाँ से बैचलर्स किया है, अगर मास्टर्स किया है तो कहाँ से किया है। उसके बाद अपनी अचीवमेंट्स लिखो एकेडमिक, जैसे कि आपने कोई ओलंपियाड्स क्वालिफाई किया हो उसके बारे में लिखो, कोई हैकाथॉन में पार्टिसिपेट किया हो वो लिखो आप, कोई टैलेंट सर्च एग्जामिनेशन आपने क्वालिफाई किया है उसके बारे में लिखिए। फिर आता है प्रोफेशनल वर्क एक्सपीरियंस। आप में से बहुत से लोग होंगे जो सीधा बैचलर्स या मास्टर्स के बाद पीएचडी में आए होंगे, बट बहुत से लोग ऐसे भी हैं जिनके पास वर्क एक्सपीरियंस होगा। मेरे पास भी वर्क एक्सपीरियंस था, तो आप अपने प्रोफेशनल वर्क एक्सपीरियंस के बारे में लिखिए, अपनी इंटर्नशिप के बारे में लिखिए अगर वो एकेडमिक रही हैं या फिर इंडस्ट्रियल रही हैं, और अपने प्रोफेशनल अचीवमेंट्स भी लिखी हैं कि अगर आपको कोई employee of the month, quarter या ईयर का अवार्ड मिला हुआ है या बेस्ट इंटर्न अवार्ड मिला है, उस तरह के अगर कोई अचीवमेंट्स हैं आपके पास तो आप वो लिखिए। और अगर आप नेक्स्ट चीज़ लिखिए आपके रिलेवेंट कोर्सेज कौन कौन से हैं। मान लीजिए आप एक्स वाई जेड डोमेन में अपने बैचलर्स या मास्टर्स किया है, आप कुछ और कुछ प्रपोज कर रहे हो अपने रिसर्च प्रपोजल में, किस स्ट्रीम में आप अप्लाई करोगे, तो उस हिसाब से आप डिसाइड करो कि आपको कौन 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 कोर्सेज मेंशन करने हैं। जैसे कि आप अगर ए I am L में कुछ कर रहे हो तो फजी लॉजिक जैसे कोर्सेज हैं वो मेंशन करोगे तो उसका बेनिफिट मिलेगा। तो रिलेवेंट कोर्सेज हो गए। उसके बाद आपने अपने बैचलर्स या मास्टर्स में कौन कौन से की एकेडमिक प्रोजेक्ट्स कर रखे हैं वो लिखिए आप। की एकेडमिक प्रोजेक्ट्स में ज़रूरी नहीं है कि देखिए हमारे कॉलेज में मैं, मैंने रोपड़ से बैचलर्स किया है तो बीटेक थीसिस करनी पड़ती थी। बहुत से कॉलेजेस में बीटेक थीसिस नहीं होती है, तो आपने अपने किसी कोर्स में कोई अच्छा प्रोजेक्ट किया हो, कोई अच्छा इम्पैक्ट आया हो, तो आप वो लिखिए। तो उससे ये पता लगता है कि आप रिसर्च ओरिएंटेड वर्क करने में सक्षम हैं। नेक्स्ट थिंग है पब्लिकेशन। आपने कोई कॉन्फ्रेंस अटेंड की हो, सॉरी कॉन्फ्रेंस पब्लिकेशन डाल रखी हो या जर्नल पब्लिकेशन डाल रखी हो, अंडर रिव्यू हो, एक्सेप्टेड हो, कोई बात नहीं है, वो है तो वो मेंशन करिए आप। और अगर आपके पास कोई पेटेंट है या कोई पेटेंट फाइल कर रखा है आपने, कोई प्रोफेशनल पेटेंट है, आप उसकी डिटेल्स दीजिए, वो अच्छा रहेगा। और ये हो गया सीवी के बारे में। Next thing is research proposal. तो रिसर्च प्रपोजल में आ, सबसे पहले एब्स्ट्रैक्ट आएगा आपका। एब्स्ट्रैक्ट में आपका पूरा क्या करोगे आप, कैसे करोगे और क्या बेनिफिट आएगा वो समराइज करना रहेगा। बट अपार्ट फ्रॉम एब्स्ट्रैक्ट सबसे पहले आप लिखो what's the origin of the problem. जो चीज़ आप सॉल्व करने जा रहे हो, जो जिस प्रॉब्लम पे आप वर्क करोगे वो क्या है और वो कहाँ से ओरिजिनेट हुई है, उसकी क्या रिलेवेंस है, उसको अच्छे से आप मेंशन करो कि ये हमारी कंट्री के लिए इसलिए रिलेवेंस है। और उसके बाद आप लिटरेचर रिव्यू डालो, आप डिटेल लिटरेचर रिव्यू कि अभी पूरा करंट स्टेटस ये है, ये ये हो चुका है, मैं इसमें इस तरीके से इस प्रॉब्लम को सॉल्व करूँगा। उसमें आप कंटेक्स्ट बिल्डअप करो कि इंडियन कंटेक्स्ट में वो चीज़ें कैसे हमारे लिए यूजफुल हो सकती हैं। उसके बाद आप लिखिए कि आपकी वर्क की क्या सिग्निफिकेंस रहेगी, क्या कंट्रीब्यूशन रहेगा आपका उस पूरे लिटरेचर में आपके वर्क का। और वो चीज़ आप जो भी आप प्रपोज करोगे कि मैं कुछ करूँगा तो कैसे करोगे, उसको बेहतर तरीके से आप ऑब्जेक्टिफाई करो कि लाइक मेरा पहला एम ये रहेगा, दूसरा एम ये रहेगा, तीसरा एम ये रहेगा, लाइक एक स्टेप बाय स्टेप चीज़ों में आप तोड़ दीजिए, तो उससे आपको एडवांटेज मिलेगा लिखने में। उसको क्लियरिटी भी रहेगी कि आप आ, सामने मेरे को लगेगा कि हाँ आपके एम्स क्लियर हैं। उसके बाद आप अपने टेक्निकल डिटेल्स डालिए। आपने एम लिख दिए कि मैं ये करूँगा, ये करूँगा, ये करूँगा, बट आप कैसे करोगे, तो उसके लिए आप टेक्निकल डिटेल डालो कि मैं मैथमेटिकल मॉडलिंग करूँगा, सिमुलेशन करूँगा या फिर एक्सपेरिमेंट्स करूँगा, कुछ भी करोगे उसकी टेक्निकल डिटेल्स अच्छे से डाल दो आप।
टेक्निकल डिटेल्स डालने के बाद आप लिखिए एक्सपेक्टेड आउटकम्स क्या होंगे उसके, कि अगर ये चीज़ अचीव हो जाती हैं तो ये ये बेहतर हो जाएगा आगे चल के, या फिर ये ये मार्जिनल इंप्रूवमेंट होगा, या फिर नई चीज़ डेवलप होगी। और फिर लास्ट में रेफरेंसेस डालिए आप, और इन सब चीज़ों को आप पहले अच्छे से पढ़ लो, उसके बाद लास्ट में एब्स्ट्रैक्ट ऐसा लिखो कि आपकी सारी चीज़ें समराइज हो जाएं। नेक्स्ट थिंग एसओपी। पहले लेटरल एंट्री के लिए भी एसओपी रिक्वायर्ड थी, अब लेटरल एंट्री के लिए एसओपी रिक्वायर्ड नहीं है। अब सिर्फ डायरेक्ट एंट्री कैंडिडेट्स को ही एसओपी के लिए बोला जाता है। तो एसओपी में पहली चीज़ आप शुरुआत करो, और क्योंकि how eager you are to learn, because वो आपसे पूछना चाहते हैं कि सिर्फ आपको ही क्यों सिलेक्ट किया जाए। तो आप बताओ कि how eager you are learn, how eager you are to learn. आप बताओ कि बचपन से ही आपके एकेडमिक रिकॉर्ड अच्छे रहे हैं, स्कूल कॉलेज में कुछ आपने अचीव किया हो तो उसके बारे में लिखो, कुछ ओलंपियाड्स किए हों, किसी टैलेंट सर्च में रैंक आई हो आपकी, कुछ और आपने एक्स्ट्रा करिकुलर किया हो तो वो मेंशन करो आप। और उसके बाद आप लिखो कि आपने जो कोर्सेज कर रखे हैं उसको आपने जो कोई एकेडमिक पीरियड किया होगा तो कैसे किया है, तो अब वो दिखाता है कि आप नॉलेज को कैसे यूज़ कर सकते हो, तो वो चीज़ खत्म हो गई। उसके बाद ये आप लिखो कि आ, अपने आपने अपने करियर में, एकेडमिक या फिर प्रोफेशनल करियर में आपने किन चीज़ों में एक्सेल किया है, कि आपने कोई अचीवमेंट लिया हो तो उसको हाईलाइट करो कि मैंने इतनी रैंक हासिल की थी, या फिर बैचलर्स में मेरे को गोल्ड मेडल मिला था, सिल्वर मेडल मिला था, जो कर पाओ। उसके बाद अगर आपने किसी बिग शॉट गाय के अंदर बैचलर्स या मास्टर्स में प्रोजेक्ट कर रखा हो, कोई अफिलिएशन रहा हो आपका, आप उसको इनडायरेक्टली मेंशन करो कि मैंने इन प्रोफेसर के अंडर ये काम कर रखा है। कि मान लो आपको किसी आईआईटी के डायरेक्टर के अंडर आपने कुछ थीसिस की है या फिर कोई प्रोजेक्ट की किया, उन्होंने कोई कोर्स पढ़ाया आपको, बाई चांस आपने कोई काम कर लिया, उनकी टर्म्स हैं, तो आप मेंशन करो कि मैंने उन प्रोफेसर के अंडर ये काम किया। या फिर आप किसी आ, किसी आप डीआरडीओ में थे, आप किसी डीआरडीओ के बड़े साइंटिस्ट को जानते हो तो बताओ आपकी मैंने इनके अंडर ये काम कर रखा है, तो उससे बहुत बेनिफिट मिलेगा। उसके बाद आप बताओ कि आपने जो कुछ पब्लिकेशंस फाइल कर रखे हैं, कुछ पेटेंट कर रखे हैं, आपने कुछ कॉन्फ्रेंस अटेंड कर रखी है, उनकी डिटेल्स दो आप। फिर आप टुवर्ड्स the end आप ये बताओ कि आप अपने एकेडमिक लाइफ को कैसे बेहतर कर सकते हो अगर आप PMRF में सिलेक्ट हो, या फिर PMRF कैसे बेनिफिट हो सकता है कि अगर वो आपको सिलेक्ट करते हैं। आप लिखो कि आप strong foundation of scientific knowledge बनाना चाहते हो, और बेहतर होगा कि यार आप मेंशन करो कि आप रिसर्च में करियर परस्यू करना चाहते हो। और टुवर्ड्स एंड आप ये भी मेंशन करो कि आप कैसे नेशन और सोसाइटी को हेल्प करोगे नेशन बिल्डिंग में अगर आप सिलेक्ट होते हो तो।
तो लास्ट थिंग है लेटर ऑफ रिकमेंडेशन। वो दो लिंक भेजेंगे आपको, दो, एक, एक या दो मैक्सिमम लिमिट होगी लेटर ऑफ रिकमेंडेशन की, वो अपने आप ट्रिगर हो जाएगा जब आप, अ, अगर आपको कॉलेज नॉमिनेट करता है तो बेहतर होगा कि अपने आप जो सुपरवाइज़र हैं या फिर जो रेफरीज हैं उनको आप बता दो कि सर ये ये डॉक्यूमेंट्स मैंने भेजा है, ये ये मेरा एरिया ऑफ रिसर्च है, आप प्लीज़ एक बार ये डॉक्यूमेंट्स देख लीजिए। क्योंकि अगर आप डॉक्यूमेंट्स शेयर कर दोगे तो जो आपके को रेफ़र करेंगे वो लोग अच्छे से आपका प्रोफाइल बता पाएंगे कि इस बंदे को इस डोमेन में इतनी इतनी नॉलेज है। और अगर उनके पास टाइम नहीं है क्योंकि डॉक्यूमेंट्स बड़े बड़े होंगे, तो ज़रूरी नहीं पूरा सीवी देखें आप, आपका एसओपी पढ़ें या फिर आपका रिसर्च प्रपोजल पढ़ें, तो पॉइंट वाइज आप चीज़ों को ब्रेकअप करके दे सकते हो कि सर ये ये मैंने कर रखा है, आप इस बेसिस पे आप चाहें तो लिख सकते हैं। तो लेटर ऑफ रिकमेंडेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी पार्ट है। अगर ये नहीं सबमिट होता है टुवर्ड्स द लास्ट डेट तो आपकी एप्लीकेशन तुरंत रिजेक्ट हो जाएगी। और ये बहुत क्रिटिकल है, जैसे मैंने शुरू में भी कहा था कि अगर कोई बिग शॉट गाय आपको रिकमेंड करता है तो ये मान के चलो आपके सिलेक्शन के चांसेस बढ़ जाएंगे। That's it कि अगर आप में से किसी को कोई डाउट होगा तो आप मुझे uh, मेरे ईमेल आईडी पे लिख सकते हो और वो आपको खुद ढूंढना पड़ेगा मेरा ईमेल आईडी क्या है। आप मेरे प्रीवियस वीडियोस में देखोगे तो मैंने मार्क कर रखा है। और अगर कोई डाउट होगा तो मैं आपको पर्सनली हेल्प कर सकता हूँ आपके डॉक्यूमेंट्स प्रिपरेशन में नहीं, but review I can I can do that. अगर आप आ, मुझे बोलोगे कि सर ये मेरा देख लो तो मैं आपको हेल्प कर दूंगा। That's it, thank you.